हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी लड्डू गोपाल जी के लिए प्यारा सा ड्रेस बनाकर। ये जो ड्रेस है मैंने सात नंबर के कान्हा जी के लिए बनाया है, लेकिन वीडियो में मैंने सभी साइज के लिए मेजरमेंट्स बताए हुए हैं और वीडियो के एंड में मैंने ये ड्रेस लड्डू गोपाल जी को पहना के भी दिखाया हुआ है। तो वीडियो आप एंड तक जरूर देखिए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बॉटम पार्ट तैयार करने के लिए हमने दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं। दोनों फैब्रिक की लंबाई यहाँ पर हमने सेम ही रखी है, सिक्सटी इंच की, सिर्फ चौड़ाई में डिफरेंस है। तो जो बड़ा वाला फैब्रिक है उसकी चौड़ाई हमने रखी है ग्यारह इंच की। यहाँ पर हमने फैब्रिक को फोल्ड करके इसके ऊपर आयन लगा ली है। अब जो छोटा वाला फैब्रिक है उसकी चौड़ाई हमने ली है पाँच इंच की। छोटे वाले फैब्रिक को भी हमने फोल्ड करके इसके ऊपर प्रेस लगा ली है। तो यहाँ पर मैं अभी आपको सभी साइज के लिए मेजरमेंट्स बता देती हूँ कि हर एक साइज में हमें जो बॉटम पार्ट के लिए फैब्रिक लेना है उसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी लेनी है। दोनों फैब्रिक की लंबाई यहाँ पर सेम ही रहेगी, सिर्फ चौड़ाई अलग अलग होगी। तो सबसे पहले फैब्रिक की लंबाई देख लेते हैं। दोनों फैब्रिक की लंबाई सेम ही रहेगी। जीरो साइज में हम लंबाई लेंगे 25 इंच, एक नंबर में 30 इंच, दो नंबर में 35 इंच, तीन नंबर में 40 इंच, चार नंबर में 45 इंच, पाँच नंबर में 50 इंच, छः नंबर में 55 इंच, सात नंबर में 60 इंच, आठ नंबर में 65 इंच, नौ नंबर में 70 इंच और दस नंबर में 75 इंच हम दोनों फैब्रिक की लंबाई लेंगे। तो आप सबसे पहले बड़े वाले फैब्रिक की चौड़ाई देखेंगे कि हर एक साइज में हमें जो बड़ा वाला फैब्रिक लेना है उसकी चौड़ाई कितनी रखनी है। जीरो साइज में हम चौड़ाई लेंगे साढ़े सात इंच, एक नंबर में आठ इंच, दो नंबर में साढ़े आठ इंच, तीन नंबर में नौ इंच, चार नंबर में साढ़े नौ इंच, पाँच नंबर में दस इंच, छः नंबर में साढ़े दस इंच, सात नंबर में ग्यारह इंच, आठ नंबर में साढ़े ग्यारह इंच, नौ नंबर में बारह इंच और दस नंबर में साढ़े बारह इंच हम बड़े वाले फैब्रिक की चौड़ाई लेंगे। अब सभी साइज के लिए छोटे वाले फैब्रिक की चौड़ाई कितनी रखनी है वो देख लेते हैं। जीरो साइज में हम छोटे वाले फैब्रिक की चौड़ाई लेंगे चार इंच, एक नंबर में चार इंच, दो नंबर में चार इंच, तीन नंबर में चार इंच, चार नंबर में पाँच इंच, पाँच नंबर में पाँच इंच, छः नंबर में पाँच इंच, सात नंबर में पाँच इंच, आठ नंबर में छः इंच, नौ नंबर में छः इंच और दस नंबर में छः इंच हम चौड़ाई लेंगे। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। तो बॉटम पार्ट तैयार करने के लिए आपको हर एक साइज में दोनों फैब्रिक को इसी तरह से चौड़ाई से फोल्ड करके इसके ऊपर आयरन लगा लेनी है। अब हम दोनों फैब्रिक की देखिए जो ओपन साइड है उन्हें एक दूसरे के साथ अटैच करेंगे। तो जो छोटा वाला फैब्रिक है आपको इसी तरह से प्लेस करना है और इसके ऊपर हमारे बड़े वाले फैब्रिक को इस तरह से प्लेस कर देना है। दोनों फैब्रिक की जो ओपन साइड है एक दूसरे के ऊपर आई है। अब यहाँ पर हम स्टिच लगाते हुए दोनों को एक साथ पक्का करेंगे। तो हमने स्टिच लगा ली है, आप देख सकते हैं। अब हम छोटे वाले फैब्रिक के ऊपर की ओर निकाल लेंगे और इसे बड़े वाले फैब्रिक के ऊपर इस तरह से प्लेस करेंगे और यहाँ से स्टिच लगाकर हम दोनों को एक साथ पक्का कर लेंगे। तो दोनों फैब्रिक को हमने स्टिच लगाकर एक साथ पक्का कर लिया है। अब हम इसमें दोनों साइड से फिनिशिंग देंगे। तो फैब्रिक को उल्टी साइड प्लेस करना है और इसे अंदर की ओर इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर स्टिच लगा लेनी है दोनों साइड से।
तो हमने दोनों साइड से फैब्रिक में फिनिशिंग दे दी है। अब हम इसमें प्लीट्स डालेंगे। प्लीट्स डालने के लिए फैब्रिक को सीधी साइड प्लेस करना है और फैब्रिक को आपको इस तरह से ऊपर से भी उठाना है और नीचे से भी उठाना है और इस तरह से प्लेस कर देना है। यहाँ पर हमारी पहली प्लीट बनकर तैयार है। आपको इसी तरह से पूरे फैब्रिक में छोटी छोटी प्लीट्स डाल लेनी है और ऊपर से स्टिच लगाकर इन्हें पक्का कर लेना है। तो पूरे फैब्रिक में हमने छोटी छोटी प्लीट्स डाल ली है। प्लीट्स डालने के बाद फैब्रिक का लुक बहुत ही अच्छा आया है। प्लीट्स डालने के बाद कमर का घेरा आपको सात नंबर के कान्हा जी के लिए छह इंच का रखना है। तो मैं अभी आपको सभी साइज के लिए मेजरमेंट्स बता देती हूँ कि हर एक साइज में प्लीट्स डालने के बाद आपको कमर का घेरा कितना रखना है। जीरो साइज में कमर का घेरा रखेंगे ढाई इंच, एक नंबर में तीन इंच, दो नंबर में साढ़े तीन इंच, तीन नंबर में चार इंच, चार नंबर में साढ़े चार इंच, पाँच नंबर में पाँच इंच, छः नंबर में साढ़े पाँच इंच, सात नंबर में छः इंच, आठ नंबर में साढ़े छः इंच, नौ नंबर में सात इंच और दस नंबर में साढ़े सात इंच हम कमर का घेरा रखेंगे। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। तो अब हम इसमें नेफा नहीं लगाएंगे, यहाँ पर हमारी पहले से ही फिनिशिंग है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें सिंपली डोरी लगाएंगे। दोनों साइड से हल्की हल्की डोरी छोड़ दीजिए और डोरी के ऊपर हम स्टिच लगा लेंगे। तो स्टिच हमने लगा ली है डोरी के ऊपर और हमारा बॉटम पार्ट यहाँ पर बनकर तैयार है। बहुत ही अच्छा लुक आया है इसका। अब हम इसे साइड में रख देंगे और हमारी चोली तैयार करेंगे। तो चोली तैयार करने के लिए जो हमने फैब्रिक लिया है उसकी लंबाई तेरह इंच की है और इसकी चौड़ाई ढाई इंच की है। तो मैं अभी आपको सभी साइज के लिए मेजरमेंट्स बता देती हूँ कि चोली के लिए जो हमें फैब्रिक लेना है उसकी लंबाई और चौड़ाई हम हर एक साइज में कितनी लेंगे। तो सबसे पहले फैब्रिक की चौड़ाई देख लेते हैं। जीरो साइज में हम चौड़ाई लेंगे दो इंच, एक नंबर में दो इंच, दो नंबर में दो इंच, तीन नंबर में दो इंच, चार नंबर में ढाई इंच, पाँच नंबर में ढाई इंच, छः नंबर में ढाई इंच, सात नंबर में ढाई इंच, आठ नंबर में तीन इंच, नौ नंबर में तीन इंच और दस नंबर में तीन इंच हम फैब्रिक की चौड़ाई लेंगे। तो चलिए अब सभी साइज के लिए फैब्रिक की लंबाई देख लेते हैं। जीरो साइज में लंबाई लेंगे छह इंच, एक नंबर में सात इंच, दो नंबर में आठ इंच, तीन नंबर में नौ इंच, चार नंबर में दस इंच, पाँच नंबर में ग्यारह इंच, छह नंबर में बारह इंच, सात नंबर में तेरह इंच, आठ नंबर में चौदह इंच, नौ नंबर में पंद्रह इंच और दस नंबर में सोलह इंच हम फैब्रिक की लंबाई लेंगे। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। तो अब चोली तैयार करने के लिए हम फैब्रिक को दोनों साइड से हल्का हल्का अंदर की ओर फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर आयन लगा लेंगे। उसके बाद हम फैब्रिक को एकदम बीच में से फोल्ड करेंगे और अगेन इसके ऊपर आयन लगा लेंगे। हमने फैब्रिक को दोनों साइड से हल्का हल्का अंदर की ओर फोल्ड किया है और बीच में से भी फोल्ड करके इसके ऊपर आयन लगा ली है। अब हम ओपन साइड को बंद करते हुए इसके ऊपर स्टिच लगा लेंगे। तो स्टिच हमने लगा ली है। अब हम फैब्रिक को एकदम बीच में से फोल्ड करेंगे और इसे कट करके दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे।
तो हमने इसे कट कर लिया है। अब हम इन दोनों को एक साथ अटैच करेंगे। तो स्टिच वाली साइड एक दूसरे के अपोजिट रहेगी। फिर हम एक फैब्रिक को दूसरे फैब्रिक ऊपर इस तरह से प्लेस करेंगे और नीचे से ऊपर डेढ़ इंच तक स्टिच लगाकर हम दोनों को एक साथ पक्का करेंगे। तो स्टिच हमने लगा ली है। अब मैं इसे खोल लूंगी। खोल लेने के बाद हमारी चोली कुछ इस तरह से दिखेगी। तो चोली हमारी बनकर तैयार है। अब इसके ऊपर हम स्ट्रैप लगाएंगे चोली के ऊपर दोनों साइड से। तो चलिए अब उसे भी तैयार कर लेते हैं। तो पट्टी तैयार करने के लिए जो हमने फैब्रिक लिया है उसकी लंबाई मैंने ली है तेरह इंच की और इसकी चौड़ाई मैंने ली है दो इंच की। तो यहाँ पर मैं आपको सभी साइज के लिए मेजरमेंट्स बता देती हूँ कि जो हमें पतली सी पट्टी तैयार करनी है उसकी लंबाई और चौड़ाई हम हर एक साइज में कितनी लेंगे। तो सबसे पहले चौड़ाई देख लेते हैं। जीरो साइज में चौड़ाई लेंगे डेढ़ इंच, एक नंबर में डेढ़ इंच, दो नंबर में डेढ़ इंच, तीन नंबर में डेढ़ इंच, चार नंबर में दो इंच, पाँच नंबर में दो इंच, छः नंबर में दो इंच, सात नंबर में दो इंच, आठ नंबर में ढाई इंच, नौ नंबर में ढाई इंच और दस नंबर में ढाई इंच हम चौड़ाई लेंगे। अब सभी साइज के लिए लंबाई देख लेते हैं। जीरो साइज में लंबाई लेंगे छह इंच, एक नंबर में सात इंच, दो नंबर में आठ इंच, तीन नंबर में नौ इंच, चार नंबर में दस इंच, पाँच नंबर में ग्यारह इंच, छह नंबर में बारह इंच, सात नंबर में तेरह इंच, आठ नंबर में चौदह इंच, नौ नंबर में पंद्रह इंच और दस नंबर में सोलह इंच हम फैब्रिक की लंबाई लेंगे। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। तो पट्टी तैयार करने के लिए हम फैब्रिक को उल्टी साइड प्लेस करेंगे, फिर हम फैब्रिक को एक साइड से हाफ इंच अंदर की ओर फोल्ड करेंगे, फिर दूसरी साइड से भी इसे अंदर की ओर फोल्ड कर लेना है और फिर हम फैब्रिक को एकदम बीच में से फोल्ड करेंगे और जो ओपन साइड होगी उसे बंद करते हुए हम यहाँ पर स्टिच लगा लेंगे। तो पट्टी हमारी बनकर तैयार है। इसका लुक बहुत ही अच्छा आया है। तो अब हम इसे चोली के ऊपर अटैच करेंगे। चोली को हमने ले लिया है और स्ट्रैप भी तैयार है। स्ट्रैप में ये जो स्टिच वाली साइड है इस तरह से बाहर की ओर आएगी। फिर हम स्ट्रैप को वी शेप में इस तरह से फोल्ड करेंगे। यहाँ पर अच्छी तरह से देख लीजिए, जो भी ऊपर के एक्स्ट्रा स्ट्रैप है उसे मैं बाद में कट कर लूंगी। अब यहाँ पर हम स्टिच लगाकर स्ट्रैप को हमारे चोली के साथ पक्का कर लेंगे। तो इसके ऊपर हमने स्टिच लगा ली है। स्ट्रैप हमारी चोली के साथ पक्का हो चुकी है। जो भी एक्स्ट्रा स्ट्रैप थी उसे मैंने कट कर लिया है। चोली हमारी बनकर तैयार है। तो अब हम बॉटम पार्ट को चोली के साथ अटैच करेंगे। उसके लिए सबसे पहले बॉटम पार्ट का मिड पॉइंट निकालना है और बॉटम पार्ट का मिड पॉइंट हम चोली के मिड पॉइंट के ऊपर इस तरह से प्लेस करेंगे और यहाँ पर स्टिच लगाकर हम दोनों को एक साथ पक्का कर लेंगे। चोली बॉटम पार्ट के साथ अटैच हो चुकी है। इसका लुक बहुत ही अच्छा आया है। पीछे की साइड हमारा ड्रेस कुछ इस तरह से दिखेगा और आगे की साइड ये कुछ इस तरह से दिखेगा। तो ड्रेस हमारा बनकर तैयार है। तो चलिए अब इसे लड्डू गोपाल जी को पहना लेते हैं। तो सबसे पहले हम चोली पहनाएंगे। तो कंधे के ऊपर से हमारी चोली आएगी इस तरह से और पीछे की साइड इसे हम क्रॉस में रखेंगे। अब बॉटम पार्ट को भी पहना लेते हैं अच्छी तरह से। पीछे की साइड डोरी की हेल्प से इसे दो बार अच्छी तरह से बांधेंगे। जो भी एक्स्ट्रा डोरी होगी इसे अंदर की ओर डाल लेंगे। तो ड्रेस को हमने पहना लिया है। इसका लुक बहुत ही अच्छा आया है। आप किसी भी कलर में इसे बना सकते हैं, डिजाइनर कपड़े से भी इसे बना सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.